दोस्तो आज एक ऐसी फ्रेंचाइजी के बारे में बताने वाला हूँ जिसमें कम लागत, कम खर्चे में आप ज़्यादा पैसे कमा सकते हो, महीने के तीन से चार लाक रुपए को मालोगे और इस बिजनस में, इस फ्रेंचाइजी में आपको प्रोफिड ही प्रोफिड होगा तो मैं बात कर रहा हूँ ग्रोसरी मार्ट की फ्रेंचाइजी के बारे में, देखो जब भी ग्रोसरी मार्ट की फ्रेंचाइजी की बात आती है, सब के दिमाग में यह आता है, कि हम इसकी फ्रेंचाइजी क्यों ले, हम क्यों अपने पैसे इंवेस्ट करेंगी, हम खुद से तो material डाल सकते हैं, वो ही तो material वो लोग देंगे, ऐसा नहीं होता है, आप कुछ से material डालोगे, तो गाटे में जाओगे, profit कभी कमा नी पाओगे, क्यों मैं समझाता हूँ, जो franchise का मतलब क्या है, franchise आपको मिल रही है, तो वो आपको समान जो रहेगा, वो एक ऐसे vendor से लाके दे लेकिन wholesale वाले को भी पता है कि आप नहीं हो, आपको उस price में वो कभी चीज नहीं देगा, जो बाके vendors को दे रहे हैं, और इस चक्कर में ना आप कभी किसी को offer दे सकते हो, आप सबसे पीछे रहोगे, तो आपके पास कोई भी नहीं आगा, क्योंकि अगर आप किसी को सस्ती चीज नहीं दे रहे हो, ना कोई offer दे रहे हो, तो आपके पास कोई नहीं आएगा, तो इसी चक्कर में क्या होता है, काफी business बंद भी हो जाते हैं, और एक दो साल तक ना growth दिखती है, ना कुछ आप कमा सकते हो, तो इसी लिए क्या होता है, फ्रेंचैजी इसमें help करती है, सबसे ज़्यादा इसमें demand grocery mart franchise है, क्योंकि ये कम price में आपको दे रहे हैं, ऐसे price में कोई franchise नहीं देगा, इसकी detail में आगे बात करता हूँ, लेकिन और चीज अगर हम बात करें, grocery mart में क्या है, वही चीज़े आपको product दिये जाएंगे, जो demand रहेगी, पूरी इनकी marketing team, पूर जो consumer को समझती है कि क्या demand है, क्या offer चल रहे है, क्या offer देने चाहिए, कौन सा material सामने रखने, ये सब चीज़े grocery mart आपके लिए चाहिए, आगे मैं complete detail देने वाला हूँ, कितनी आपको जगा चाहिए, कितनी लेवर चाहिए, कितना घर्चा आएगा interior पे, material पे, या फ्रेंचा माट में, जिसमें आपको हर चीज आइटम मिलेगी, मतलब grocery का, personal, household की item, baby और pet care की, toys, home and kitchen design, gifts, food, snack, dairy product, beverages, fruit, vegetables, हर चीज़, frozen item, हर चीज एक जगा अगर आप provide करोगे, तो वहीं लोग आएगे बस आपको उसको खोलने की देरी है, और इस माट में आपको brand, हर एक brand, जो भी ब 900 प्लस brand इस grocery माट में आपको मिलेंगे, और 20,000 प्लस products आपको इसमें मिलेंगे, और एक अच्छे price में आपको मिलने वाले हैं offer के साथ, जिको इस माट की requirement क्या है, कुछ भी requirement नहीं है, आपके पास 300 से 1000 square feet अगर area है, तो आप इसके लिए apply कर सकते हो, कितना 300 से 1000, franchisee fees कितनी रहेगी, सिर्फ 1,85,000 रुपिया इसमें आपको देने, कितना 1,85,000 रुपिया प्लस GST, इतने कम में कोई आपको franchisee नहीं देगा, जो software आपको provide करेंगे, उस software की help से आप पूरी billing हर चीज कर सकते हो, 55,000 रुपिया लिए जाएगा per login के हिसाब से, product cost अब minimum 1500 रुपिया पर square रुपिया पर square feet वो लग लो, interior cost ही हो रहेगी, 1000 से 1200 रुपिया per square feet cost, अगर थोड़ा बहुत investment आप करते हो, तो इसमें आप complete, देखो मतलब सिर्फ company को लगा लो, lump sum आपको 2,00,000 रुपिया देने, बाकी जो investment होगा, वो आपके mart पे, आपके material पे होगा, आपके interior पे होगा, आपकी shop पे होगा, अब सबके दिमाग में होगा कि अगर franchisee वो दे रहे हैं, दो लाक रुपिया ले रहे हैं, उसमें करके क्या क्या देंगे, देखो, उसमें आपका website और social media ads जोंगी, वो उनकी तरब से रहेंगे, event और online program जो होगा, मतलब sale को increase करने के लिए, वो रहेगा, operation support रहेगी, accounting support रहेगी, और तीन staff hiring और training support इनकी रहेगी, day to day purchasing support रहेगी, फिर इनका advertising और promotion का काम रहेगा, मतलब आपके area में पूरा ये, पूरा मतलब सब कुछ setup करके आपको देने वाले हैं, और तो और company क्या बोल रही है, आपको 4 महिने तक कोई royalty नहीं देनी है, मतलब 4 म महिने तक जब आपका store खुलता है, तब तक आपको कोई royalty नहीं देनी है, वो आपको 6 महिने बाद कुछ देनी पड़ेगी, फिर approach इनका जो estimate 2-5 लाख रुपे पर मन्त आप कमा सकते हो, अगर अच्छे से आप store run करते हो, तो अगर बात करें इसको apply कैसे करना है, तो इसको apply करने का simple process, simple procedure रहेगा, आपको क्या करना है, description में link रहेगा, वहाँ application form रहेगा, जैसे सामने आप देख रहे हो, आपको अपना नाम, first name, last name, address, state, city, gst number, parent number, model, कितना area आपके पास है, account name, account number, IFC code, और registration amount, ये सब fill up करके आपको इनको करना है, बाकि आपको आगे से call आ ये procedure इसका रहने वाला है, अगर एक ऐसा business आप सोच रहो हो, जिसमें profit हो, और इतनी सिर्ददना हो, तो grocery, mart, franchisee, उसका एक best option है, बले कुछ भी हो जाए, क्रोना आजाए, कुछ भी हो जाए, ये जो business है, हमेशा चलता रहेगा, ये डेली needs जहां मिलती है, वो business कभी बननी हो होता है, और growth उसमें देखने को मिलती ही मिलती है, और grocery mart इसी में आपको help करेगा, ने-ने offers दिलाके, आपकी marketing करके, ने-ने तरीके दिलाके, software देके, तो अगर इसके लिए apply करना चाहते हो, तो सामने phone number भी है, बागी description में link भी है website का, आप जाके पूरी detail लीजिए और apply कर ल जाई बादी